तो दोस्तो आज मैं विनीद चाचा जी के साथ यहां पर आया हूँ और मैं उनसे उनका इंट्यूल ना जाता हूं जो मैं बहुत समय से चाहता था और फिर आगरा आ चुके हैं जैपुर से आपका नाम तो इतना बड़ा हुए है मुझसे लिया नहीं जाता लेकि जो घर का नाम है ओम मैं आपसे बहुत दूंगा तो चाचा जी जैसे कि आप बहुत सारी कवीता गाते हैं तो उन्हें वैसे ऐसी कौन से कवीता है जो लोगों को इतनी पसंदाई है जैसे महाराप्रता किसी भी मा की जितनी भी संताने होती है उसे पूछो तुमारी सबसे प्यारी संतान कौन सी है उनके लिए सब संताने बहुत अच्छी होती है तो मुझे तो सारी संताने बहुत प्री है फिर भी कभी कभी किसी का कलर अच्छा लगता है किसी के आँखें अच्छी लगती है तो दो थीन कविताइं वो हैं जो मुझे भी अच्छी लगी और देश के शोता लिंता को भी अच्छी लगी उसमें तो आप जो रणा प्रताप की कह रहे हैं वो चुड़ा वुश्यक्तावत की कविता है मेरी जो राजस्थान के इतिहास पर लिखी है एक वीरसावा कड़ी और एक सैनी की चित्थी तीन कविताइं मेरी देश को बड़ी पसंद आई हैं अभी मेरी कविता जो मैं अभी लॉंच नहीं करी है वो है महरती करण पर लिखी हुए वह कभी जब आएगी रचना मुझे लगता वो शायर और अच्छी आएगी अभी मैंनों सब लोग सुने राइनि नहीं जतने जतने लिखार जाता रास्तान बड़ा सूखा है तो मैंने उसको जवाब दिया था काफी पॉपुलर हुए अच्छा लगता अच्छा लगता और मतलब कि यह जो महापृता वाली कवीता थी इस केहले आपके पर कहा से आजिया है और कि आपने कहा से सोचा ओव यह आपने वह सवाल पूछा जो आज तर्मिर से किसी ने नहीं पूछा जब मैं आपकी तरह बहुत छोड़ा बालक था तो मैं नाइंथ क्लास में पढ़ता था हमारे कोर्स में कहानी थी तरहसल में यह मैं तरहसल में वहां पढ़ी थी और मेरे बालक मन में यह अबोध समय पर डल बहीं बहुत बडा हुआ तो मुझी धाना कोई ऐसी कविता ऐसा कहानी मैंने कहीं इंग्लिश के उसमें मैं पढ़ी थी और मुझे लगा यह कविता में डाली जानी चाहिए तो मैंने वहां इसे जो आपने 9th क्लास में पड़ी थी, हाँ, इकविता नहीं थी, उसमें कहानी थी, English के अंदर, तो वहाँ, अब 9th क्लास का बच्च, कहते न, जो बच्पन में जो चीज़ें हैं थी, वो बहुत याद रह जाती है, उसके पाद और भी पहुसतारी चीज़ें पड़ी होंगी, इससे अच्छी भी पढ़ी होंगी, लेकिर वो मेरे जहन में बसी हुई थी, कैसे आखिर उस हाथी ने टक्कर मारी होगी, दरवाजे को तोड़ा होगा, कैसे वो अंदर घुसा होगा, एंटर किया होगा, सीने में शारी केल घुस गई होगी, कैसे उस दूसरे यो धने सर का काट के अपना अंदर फैंका होगा, कि अधिवत वीरता की कहानी थी, मेरे बाल मस्तिक्ष में उस कहानी को दुबारा पढ़ा, फिर उसे कविता में कहा, आप जो लोगों को रसंद है, अच्छा, और लग कि आपको ये दिल से चाह गई, दिल में समा गई थी, कविता, बिल दोनों को किसे लिए कि सामने पहले कौन लड़ेगा, इस जिद्ध के लिए, लोग मतला को युद्ध होता है, भाई आप पीछे रहूँगा, वो क्या कहते हैं, मैं पहले रहूँगा, पहले मरूँगा, पहले लड़ूँगा, इसके लिए किसी का युद्ध हुआ हो, ये विष्ट के इतिहास का अब तक का अकेला युद्ध बाद, तो ये महावरता वाली आपको इस तरीके सची लगी, उनके बेटे थे, अमरसिंग, महावना प्रताप के जो बेटे, उनके शाशन में दो सहना पती थे, पहना प्रताप पर नहीं ये पूरी करता, उनके बेटे क दो सहना पती थे, चुंडावत और शक्तावत, उनके लिखी वी हो गता है, पर लोग कहते हैं कि अमरसिंग शाजा के नीचे, उनके शाजा के अंदर स्लेंडर, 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 नहीं इसा नहीं है, असल में क्या है, हमारे जितने भी इतिहास हैं, वो समय ह मुगल लोग थे, या फिरवाज में अंग्रेज लोग है, तो वो हम लोगों के शाजन को, या हमारी वीर्ता की कहानी, वो पराजय में बदलते रहे, हल्दिगाटी में यह हो गया, फलान जगय यह हो गया, जबकि अनेक जगय ऐसा हुआ है, बनकि ज्यादा तर जगय ऐसा ह लेकिन उनको पराजय में कहा, तो ऐसा नहीं कि उन्होंने सरिंडर कर दिया, या ऐसा कुछ हो गया, वो सब नहीं था, यह सब लिकाय की बाते है, हाँ पर मैंने किस जबाद पढ़ा था, कि अमर सिंग ने शाजा को सत्रा बार राय था, वो मुहमद गोही के आता है, मिला, उन्होंने अपनी कुरूरता का कोई मौका नहीं ठोड़ा, चाहिए आप कश्मीर में आप देखिएगा, मतलब मुगल लोगों का DNA ही ऐसा है, कि उनके अंदर हत्या करना नहीं है, कुरूरता पूरबर हत्या करना, अभी मैंने कश्मीर फाइल फिल्म देखी है, आपन अभी माले लोगों ने अपने का बर्वादी अधोके से अंदर चिपा हुआ है, और फिर उस महिला को आरे से चीर दिया, कैसा कर रहे हैं तो आप दो गोली भी मार सकते थे, नहीं, कुरूरता पूरवक मारना, किसी गुर्गोविन सिंग तेख बादू जी को आरे से चीर न जैसे अभी वह हुआ गया था एक आदिमी था कश्मीर में जो जैसी आदंगवाद लोग गोली चला देते ना तो वह एक हराइस के ड्रम के अंतर शब गया था वहां से खुण निकला थिर वह चामलों को मेरा कर उसके पत्नियों किला यह कुरता है अभी किसी दुश्मनी यह जाफ शाथ यह गोली बार सकते हैं जिर्गा उना चाहिए है है अड़ी आंसा यह पोपने चेटी ओं को भी उपरमार हो चुगा डालते हैं उपेसमे आटा डालते हैं चिडियां को डालते हैं मुहां शुबे सब्सक्राइब मुर्ग जो करता है हमारे मलिक संसकारों में कोई वश्च करती हैं कि वो लोग इतने उदार्थ तो नहीं है ऐसा मुझे रखता है अपर यह वास सभी एक जगा से देखा जाए तो यह वास सभी है और यह जो आपकी कवीता है तो फिर यह एक महापताब की कैसी कवीता थी जिसमें आपने नाइंथ क्लास में पढ़ा था नाइंथ क्लास में अन्य कहानिया सुनी तो ऊंको मैंने एक भारत महापुरुषूं की वहांद है म सभारत महापुरुषूं की कहानी पढ़ी और उस है चित्र बना रखा था को वह औंटर पेहना रखाय है जैल के कपड़ें पहना रखें यह कौन है जो पशू की तरह सा इ तो मुझे दगा ऐसे भी थे क्या जिन लोगों को बेल की तरह कोलो में जोड़ दी आया है तेज साल तक अगले जेल में रहे तेरा साल तो अंडबान काला पानी मैं गया हूं अंडबान काला पानी के अंदर अभगर गया हूं इस चोटी से कोली मतलब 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 два मतलब से चारफिक इंक जी रहे हूं तो और नीचे देखो जिदी वहां से तो वहां फांची घरता तो फांची को तड़ती है आदमी को आप देख रहे हो हंटर पड़ रहे हैं को तो उनको एसी जगह रखा गया था साबर करको जहां से उनको उस सब चीज़ें दिखती रहें वो ड्रें तेरा साल तक वह आदमी तो रहा और दुर्भाग देखे इस देश का कि हमारे देश में उन महापुरुषों की जितने बड़े योगदान है उन पर भी हमारे राजनेतां उन्हें प्रश्ण चीन लगा लिए मुझे कई बार लगता है कि इस देश की राजनीती को थोड़ा उपर सोचना चाहिए हो सकत पताना चाहिए कि इनका बड़ा योगदान रहा है तो आपने ऐसे अपनी बुक से पढ़ पढ़े हां पढ़ना चाहिए सुननना चाहिए सैनी के चित्थि को मैंने बुक में नहीं पढ़ा देखा इस देश में सारे टेल्वीजन पर आया और जहां में पढ़ा था रास्ता चुडेंट था जो युद्ध में गया था रूम परी कहानी उसकी है कि उसमें वहां से चिट्थी लिखी अपनी मा को पतनी को पिता को और मैं देखा सब कुछ तो मैंने देखा देखो सैनी कैसे लड़ रहे हैं और मैं परिवार को कैसे याद कर रहे हैं अपने घाटियों कुछ पढ़कर और कुछ सुनकर कुछ देखकर ऐसा देखते हैं तो कविताएं लिखी जाती है आज तो हमारे साथ आए मुझे बहुत अच्छा लगा कि आप से मुझे बास्चीत करनी पड़ी और खूब सुरत लगा मुझे कि तुम छोटे पत्रकार बन गए देरे लिए तुमें बहुत आशिश शुब कामना है फिर अपन मुलाकात करेंगे आपसे तुमें ताज मुट्सों में कविसमंगल मुझे जाना है फिर आप से नमत भी लेंगे बहुत बहुत शुक्रिया तो दूस्तों अगर आपको मेरे चाचर जी के साथ एक छोट असा इंडियो और छोटी जिवात अगर आपको अच्छी लगी हो तो नीचे लाइक करदेंगे और सब लोगों को शेयर करदेंगे त्या कि सब लोगों को पता चल जाए कि हमारे देश की साथ क्या क्या हुआ क्या चाहिए ॐ देखने चाहिए हुआ है कविधा खुछ ना कुछ जाए हुआ हुआ है कुछ ना कुछ ना कुछ और अब लीचे जरूर के दिये देखना थाए हुआ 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 है